हम जिस विश्व गुरु होने का दावा करते हैं, उस विश्व गुरु होने के नाते हमारे देश में कोई भी महिला सुरक्षित नहीं है हम मांग कर रहे हैं इस पूरे मसले में दिल्ली पुलिस और ग्री मंत्राले ने जो रवाया दिखाया है उसके खिलाफ अमिश्व को स्तीफा देना चाहिए, हम मांग कर रहे हैं कि इन आरोपियों को सजा मिलनी चाहिए लेकिन ये भी बेहत विडंबना है हमारे देश की कि आज हम जिन से मांग कर रहे हैं जो सत्ता में बैठे ये हुकमरान है ये पूरी पार्टी खुद हत्यारों, बलातकारियों ऐसे लोगों की पार्टी है, दंगाईयों की पार्टी है ये वो लोग हैं जो खुद ये सोचते हैं, जो खुद ये मानते हैं कि आरते तो मर्दों के पैर की जूती होती है आरते बच्चा पैदा करने की मशीन होती है और उनको मर्दों के अधीन होना चाहिए ये लोग जिस मनुस्मृती को मानते हैं उसमें साफ साफ लिखा है कि बलातकार को दुश्मनों पर जीत का औजार मानते हैं यानि कि स्त्रियों को और तमाम ऐसे लोगों को इस चीज को जस्टिफाई करते हैं ये वो लोग है ये वो फासिस्ट जो सत्ता में बैठे हैं इसलिए ही पिछले जब से 2014 के बाद से जो आकड़े हैं वो आकड़े उठा करके देखिए कितनी स्तेजी से स्त्री विरोधी घटनाएं हमारे देश में बढ़ी हैं और यही कारण है कि आज हम जिस विश्व गुरू होने का दावा करते हैं उस विश्व गुरू होने के नाते हमारे देश में कोई भी महिला सुरक्षित नहीं है ना अपने घर में ना सड़कों पे ना दफ्तरों में ना किसी अन्य कारिस्थलों पे कोई भी महिला अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं करती है यह है आजादी के 75 सालों की हकीकत यह है हमारे विश्व गुरू होने क तो आज इन तमाम सवालों पे हमें सोचना भी होगा कि क्या रास्ता हो क्या सिर्फ जाज कमीटी बना देने से या महज कुछ कानून बना देने से इस्त्री विरोधी घटनाएं कम हो जाएंगी या फिर इस्त्रियों की मुक्ती संभव होगी इन तमाम सवालों पे हम बात रख सकते हैं जागों मृत्तात्माओं बरबर कभी भी तुम्हारे दर्वाजे पर दस्तक दे सकते हैं कायरो सावधान भाग कर अपने घर पहुचो और देखो तुम्हारी बेटी कॉलेश से लौट तो आई है सलामत भीवी घर में महफूस तो है पहन के घर फोल नगाकर उसकी भी खोच खबर ले लो कहीं कोई यौरत कम तो नहीं हो गई है तुम्हारे घर और कुनबे से पर कायरो निश्चिन्थ होकर बैठो और पाल्थी मार कर चाय पकोड़ी खाओ क्योंकि तुम्हारे घर की स्त्रिया सलामत है कुछ किस्से गढ़ो कुछ कल्पना करो बेशर्मों कल दफ्तर में इस घटना को एकदम नए धंग से पेश करने के लिए बरबर हमेशा कायरों के बीच रहते हैं हर कायर के भीतर अकसर एक बरबर छिपा बैठा होता है चुपपी भी उतनी ही बेरहम होती है जितनी गोद गोद कर जिसमें तलवार या रोड भोग कर की जाने वाली हत्या 19 दिसंबर निर्भाया हत्याकांड के बाद से आज का वक्त है बहुत कानून बैठें बहुत फास्ट्रेक अदालते लगी लेकिन यह सोचने का विसए है और यह सवाल है हमारे उपर कि क्यों आज लोग घरों में चुप बैठे हैं क्यों इसके लिए आवाज नहीं उठा र यह बरबर तरीके से की गई हत्या आज जो लोग यहां खड़े हैं हम तमाम उन लोगों से भी कहना चाहेंगे इस मसले पर औरतों को तो खड़ा होना ही होगा लेकिन उन तमाम पुर्शों को उन तमाम नौजवानों को जो आज जिनके दिलों में इस घटनाओं को लेकर ही पैदा होती है कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं उन तमाम लोगों से कहेंगे आज घरों में बैठने का वक्त नहीं है सड़कों पर निकल कर अपनी चुपी तोड़ने और इन घटनाओं के खिलाफ आवाज उठाने का समय है आज हम लोग यहां खड़े हैं अपनी बात